Hello friends, welcome back to my channel. आज हम how to find decile, मतलब इसको दशांक भी कहते हैं, इसको सॉल्व करेंगे। और जो हमारे पास डेटा दिया गया है, अनग्रुप डेटा जो है वो हमारा ये रहा। अब हमें इसमें D3 ज्ञात करना है, ठीक है। तो D3 को हम अच्छे से इसे सॉल्व करके देखते हैं। सबसे पहले जो D3 का फॉर्मूला है, मतलब DK का जो फॉर्मूला है, इसमें K की वैल्यू, जो आपकी वैल्यू दी गई होगी वो आपको मेंशन करनी होगी। जैसे कि आपको D7 भी दिया जा सकता है, D3 भी दिया जा सकता है और D8 भी दिया जा सकता है। लेकिन जो आपका नॉर्मल फार्मूला लगेगा वो ये फार्मूला आपका लगेगा। आपको ये फार्मूले के हिसाब से ही आपको पूरा टर्म्स करना होगा। आपको 9 तक D9 तक वैल्यूज़ दी जा सकती हैं, ठीक है। इसके बाद से नहीं दी जाएंगी। D9 तक आपको वैल्यू टोटल दी जाएगी। तो आपका जो फॉर्मूला रहेगा वो यही रहेगा, DK बराबर ब्रैकेट में NK upon 10 plus 0.5 terms जो रहेंगी वो के की जो वैल्यू होगी वो 9 तक होगी। 9 के आगे आपको कोई भी वैल्यू यहाँ पर नहीं मिलेगी, ठीक है। अब हम इसे अच्छे से सॉल्व कर देखते हैं कि हमारा आंसर डी, जैसे कि मैंने आपको ये भी बनाना बताया है कि आप कैसे, आपको जो क्वेश्चन में इतना पार्ट दिया जाएगा ये पार्ट आपको अपने आप से क्रिएट करना होगा। दोबारा से रिवीजन के लिए मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें आपको 2 का एग्जैक्टली जो हमारा नीचे का पार्ट रहता है वो एग्जैक्टली हम वही सेम लिखते हैं। उसके बाद इसमें प्लस करते हुए चले जाते हैं। जैसे ही 2 को हम 3 में प्लस करेंगे तो 5 हो गया, 5 को 5 में प्लस करेंगे 10 हो गया, 10 में 4 प्लस करेंगे तो 14 हो गया, 14 में 12 प्लस करेंगे 26 हो गया, 26 में 9 प्लस करेंगे 95 हो गया, 35 में हम 8 प्लस करेंगे तो 43 हो गया, 43 में 5 प्लस करेंगे तो 47 हो गया, 47 में 2 प्लस करेंगे तो हमारा 50 हो जाएगा। तो हमारी जो हाईएस्ट नंबर आया था वो 950 आया था, ठीक है। 50 हमने मिड जो मध्यांक है, मीडियन है, वो हमने देख लिया था फर्स्ट वीडियो में, आपको मिल जाएगा। उसका भी फॉर्मूला आप एग्जैक्टली लगाकर उससे समझ सकते हैं। आज हम D3 का उसको सॉल्व करेंगे कि किस तरह से इसे हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। decile का जो फॉर्मूला रहता है वो D3 बराबर NK plus 0.5 upon 10 रहता है, ठीक है। decile के फॉर्मूले को आप ये भी जान सकते हैं कि जब हम किसी भी 10 से भाग देंगे तो उसका जो दशमलव, जैसे हमने 1 को भाग दिया तो अगर हम 10 को भाग देते हैं तो हमारा जो आंसर आएगा वो कुछ इस तरह से आएगा, यानी जो हमारा दशमलव होता है वो आ जाता है। अगर हम 100 को भी भाग देंगे तो हमारा आंसर यही आए, ठीक है। तो उसी तरह से आप दशांक में 10 को मान सकते हैं। उसके बाद आपका आता है प्रतिशांक। प्रतिशांक में आप 100 से किसी भी परसेंटेज को निकालने के लिए 100 का इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पर 10 की जगह क्या हो जाएगा, 100 हो जाएगा। और अगर चतुरांक का कब निकालते हैं 4 टुकड़ों वाला, तो आप यहाँ पर 10 के अपॉन 4 लिख देंगे। तो ये बहुत ईजी वे है, आप इसे आसानी से याद कर सकते हैं। अगर आपने एक फार्मूला याद कर लिया तो आप सभी फार्मूले आसानी से याद कर सकते हैं। चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमने सबकी वैल्यू लिख ली है, यानी हमारा जो टोटल ऑफ नंबर आया था वो हमारा आया था, मतलब जो हाईएस्ट वैल्यू आई थी वो हमारी 50 आई थी, तो हमने यहाँ पे 50 लिख लिया। ठीक है, हमारी डी की वैल्यू तो डी रहेगी, के की वैल्यू हमारी 3 है क्योंकि ऑलरेडी हमें D3 ज्ञात करना है, ये हमारा क्वेश्चन है। तो के की वैल्यू क्या हो गई, 3 हो गई। अब हम इसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि इसमें लिखा हुआ है कि डी बराबर, और फिर हमने वैल्यू लिखनी है अपनी, फिर यहाँ पर हमें इंटू करना है, इंटू करने के बाद 3 लिखना है, 3 के बाद हमारा आएगा यहाँ पर जो हमारा वैल्यू रहेगा वो रहेगा, देखिए 10 का 10 का ये कट गया, 0 0 कट गया। अब हमारा 15 आया, 15 में हम 5 को प्लस कर देंगे तो हमारा जो आंसर आएगा वो 20, 10 और 1 10 आ जाएगा। ठीक है, 10 आया, 10 को हम इंटू करेंगे, इंटरवल क्लास इंटरवल जो हमारा रहेगा गैप रहेगा, 10 का गैप रहेगा ना, क्लास इंटरवल में हमारा 10 का गैप है, आप देख सकते हैं 90 और 99 का है, और यहाँ पर हमारा रहेगा 100, तो हमारा 10 to 10 चला गया। 10 to 10 से हम इसको क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। 10 to 10 को हम माइनस करेंगे क्योंकि हमारा जो इंटरवल है उसको हम घटाएंगे, तभी हमारा जो एक एग्जैक्टली फॉर्म है वो निकल कर आए 0। तो हमारी D3 का वैल्यू क्या हो गया, 0 हो गया। I hope आपको ये समझ में आ गया, बहुत इजी है, आप इसे आसानी से निकाल सकते हैं। जो हमारी D3 की वैल्यू रहेगी वो 0 रहेगी, यानी इसमें कुछ शेष नहीं बचेगा। ठीक है, अगर आप चाहें तो इसे अच्छे से और अगर बड़ी वैल्यू आपको दी जाती है तो आप वहाँ पर भी जाकर इसे कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा कोई भी वैल्यू शेष नहीं बचा। तो I hope अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा चैनल को, एंड अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। ये बहुत इजी स्टेप है, आपको इसमें कोई भी एक्स्ट्रा स्टेप फॉलो नहीं करनी। ईजिली आप अगर आपका न्यूमेरिकल आता है या ऑप्शनल आता है तो आपको वहाँ पर इजी वे में समझने और उसको सॉल्व करने में काफ़ी आसानी होगी अगर आपको फॉर्मूले याद होंगे। तो फॉर्मूला याद करने का भी हमने ट्रिक समझा दिया कि अगर आपको दशमलव दिया हुआ है यानी दशांक दिया गया है तो आप दशमलव से याद कर सकते हैं, इससे 100 10 से, ठीक है। अगर आपको प्रतिशांक दिया गया है, प्रतिशांक में आपका आता है 100। अगर चतुरांक दिया गया है तो चतुरांक में आपका आएगा 4, ठीक है। तो ये बस फॉर्म, ये नीचे का फॉर्मेट चेंज होगा, बाकी D3 की जो भी वैल्यू आपको दी जाएगी NK plus 0.5 आपको याद रखना होगा बस। Thank you for watching this video, thank you everyone.